नमस्कार दोस्तों आपका हादिक स्वागत है हमारे onlyairweight.com के आज के इस यूटिव वीडियो में और दोस्तों आज हम आपके लिए एक नया टॉपक लेकर के आए हैं जो की हमारी health related है और इसमें हम डिसक्स करेंगे कि airweight में हमें क्या के समाधान बताए गए हैं क्या के नुस्के बताए गए हैं और हम easily घर पे बैठे इनका समाधान कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक बार request है कि आप हमारे वीडियो को like कर लें share कर लें और हमारे चनल को subscribe कर लें ताकि आपको नए-ने updates का पता लगता रहें तो दोस्तों आए शुरू करते हैं मिना किसी देरी के आज के topic दोस्तों आज हम दांतों की cavity के बारे में discussion करेंगे और दांतों में अगर कीड़ा लग याता है तो दांतों को खाना शुरू कर देता है और दांत गलने शुरू हो जाते हैं तो ऐसे में cavity बन जाते हैं जो की काफी परिशानी भरी situation होती है तो अकसर लोग समझते हैं कि cavity बन गई है तो दांत सही नहीं हो सकता है लेकिन यह पूरी तरह से सही नहीं है अगर कीड़ा लग भी गया है cavity बन गई है तो भी दांत सही होने के चांस होते हैं इसमें जुरुरी है कि आप इसका proper treatment करें तो अगर प्रीडा लग जाता है cavity बन जाती है तो अगर आप इसका proper treatment करवाते हैं तो यह सही हो सकता है लेकिन यह थोड़ा सा lengthy process होता है तो आज दोस्तों हम देख लेते हैं कि आप घर बैठे क्या treatment कर सकते हैं और आयरवेज ने इसके लिए हमें क्या treatment बताया है तो cavity वाले दांतों के लिए आज हम एक मन्यन बनाना सीखेंगे जिससे कि आप दांतों को सही कर सकेंगे इसमें जो सामगरी है वो इस तरह से है आज सबी चीजों को अच्छे से mix कर ले और सुबह मन्यन करते समय इसको लें और इसमें दो बुल लॉंग का तेल मिलागर इसको अच्छी तरह से mix कर लें और इस मन्यन को आपने करना है यह मन्यन आपको दांतों की cavity से मक्ट करेगा और सुबह और शाम को दस ग्राम शुरू होती है और निश्चित रूप से इसका लव आपको मिलना चाहिए और दोस्तो आजकल हम जो भोजन करते हैं वो अत्यदे केमिकल से शिर्काविक्त होता है और इससे बचने के लिए भोजन को बनाने से पहले हर चीज को रात्री को भिववा जा सकता है इसको पानी में भिवोकर एक चमच सिर्का या नीमू का रस मिलाकर रखें और फल और सब्जियों में मिले जो भी एसेक्स बगरा हो निकल जाएंगे जिससे बोजन में मिलने वाला मिनरल और पोशन अच्छी तरह से मिल सकएगा और मिनरल और अन ज़रूरी पोशन के लिए आप नेमित आपके दांतों को नई सरुचना बनाने में मदद मिलेगी और आपके दांत नेशी जूरूप से ठीक हो सकेंगे तो दोस्तों आप यह जूरू करके देखें आपको दांतों की प्रॉल्म है जो कि आजकिकल काफी कॉमन होती है और आपको इसका जूरूर फैदा मिलना चाहि तो आप यह करें और आपको जो फीड़बेक कमेंट्स आदी है वो हमारे साथ जूरू शेयर करें